अस्सलाम वालेकुम। आज नाश्ते में मेरा दिल था पकोड़े खाने का और अयूब रहते तो मुझे हमेशा कंपनी देते, अमीन जा रहा था जिम।
हे अलेक्सा, कैसी हो तुम?
जी बात बन गई अभी अभी जो आपने मेरी फिक्र की। मैं तो एकदम बढ़िया हूँ।
अलेक्सा, मैं जिम जा रहा हूँ, ठीक है?
इसकी बहुत आदत है, एलेक्सा जब से आई है उसको इतना छेड़म छाड़ी करता है, सवाल के जवाब नहीं होते वो सवालें करते रहता है उसके साथ। और एक हमेशा मैं एक आलू जब अयूब रहते हैं तो बड़ा आलू लेती हूँ, लेकिन अयूब नहीं थे तो मैंने लिया था छोटा आलू। और आप बाई का भी फ़ोन आया कि मैं आज नहीं आऊँगी, मेरे बच्चे की तबीयत ख़राब है, मेरी कोई बात नहीं। तो नाश्ता बनाने वैसे मैं किचन में खड़ी थी तो मैंने सोचा कि चलो उसी के साथ अपने बर्तन वगैरह भी धो लूँ। बर्तन वगैरह धो के फिर मैंने मस्त आलू को काट के झटक के सब तैयारी करी और फिर मैंने बनाने लगी पकोड़े। और पकोड़े बना तो ली, लेकिन एक छोटे आलू का भी एक प्लेट भर के बन गए थे पकोड़े। और मैं बोली इतना तो मैं खाऊंगी नहीं, तो फिर मैंने बोला कि चलो हमारे इधर जो कचरा लेने के लिए आता है वो मेरे दोनों बच्चों की उम्र का ही है, तो वो बच्चे को आधा खिला दिया मैंने। और फिर मैंने करने लगी लंच की तैयारी। और आज मैंने एकदम स्पेशल साउथ इंडियन लंच बनाई थी, आपको मेरे किचन चैनल पे भी दिखेगी वो रेसिपी। अमीन को बहुत खुशबू अच्छी लग रही थी। और जैसे कि मैं हमेशा कुछ ना कुछ सुपारी या कोई ना कोई चॉकलेट खाते रहती हूँ, पहले मैं खाती थी माज़ा, अब खाती हूँ रजनीगंधा, अब पता नहीं इसके बाद क्या खाऊंगी, क्योंकि कोई ना कोई चीज़ होनी चाहिए ना यार किक के लिए। और मैंने अमीन को बोला यार साउथ इंडियन खाना है तो साउथ इंडियन स्टाइल से खाना।
हाँ सच में, जो खाना जैसा होता है ना उसको वैसे ही खाना चाहिए, फीलिंग भी बहुत मस्त लगती है।
फिर मेरी आदत है अगर मैं लेट भी उठूँ तो घर में अगरबत्ती करे बगैर मैं चाय नहीं बनाती हूँ। तो मैं फिर बनाई अपने लिए चाय, उसके पहले मैंने की अगरबत्ती वगैरह, अगरबत्ती करके चाय लेके जैसे बैठने लगी, देखी तो अमीन लगाया मैच। तो फिर मैंने मैच के साथ में ही इसके साथ बैठ के चाय एंजॉय की। और फिर थोड़ा घर के कामों में भी लग गई, जैसे रस्सी से कपड़े निकालना और इस्त्री से आए हुए कपड़े रखना, फिर उसको बांधना। मैंने जो पहचान है अपने आप की पहचान अपने आप से ही करी, जैसे जैसे घर की मेहनत हो, बिजनेस की मेहनत हो, इवन सोशल मीडिया, यार आप लोग तो सोशल मीडिया के ज़रिए ही जानते हो, मैंने ना किसी के कंधे पे कभी बंदूक रखी और ना ही किसी का नाम यूज़ की। तो इसीलिए मुझे लोग ट्रोल करते हैं या लोग मुझे कुछ भी बोलते हैं, बैड वर्ड्स भी बोलते हैं, तो I don't care यार, मुझे कोई फ़र्क नहीं पड़ता, क्योंकि मैं अपनी ज़िंदगी अपने हिसाब से चलती हूँ। सारे फिर मैंने घर के काम करके मस्त अपने घर को, बेडरूम को किया क्लीन। इतने में फिर अमीन को मैंने पूछा कि बेटा खाना खाओगे? तो अमीन बोला आप खाओगे तो मैं खाऊंगी, लेकिन मेरा दिल नहीं होता है ना ऐसा कभी कभी बच्चों को कंपनी देने के लिए, उनके दिल रखने के लिए हम एक दो निवाले खा ही लेते हैं। तो फिर मैंने अमीन के साथ में खाए थोड़ा सा खाना। और आजकल सीरीज़ देखे बगैर तो मुझे नींद नहीं आती है यार। फिर अमीन ने बोले बोला आज कौन सी सीरीज़ देखोगे? तो मैंने बोला तू ही बता।
आज मम्मी अपन सबसे अलग देखते हैं गणेश गायतोंडे, उसकी नेटफ्लिक्स पे सीरीज देखेंगे।
तो मैंने अमीन को बोला ठीक है तू सीरीज़ वगैरह सेट कर। और ये देख रहे हो केरी, ये केरी थे जो मेरी फैमिली आई थी, हमने झाड़ से तोड़े थे, अब ये बन चुके हैं आम। और सच में यार देसी माल देसी ही होता है। फिर देखे हमने सीरीज लगा दी है, देखने बैठे, मैंने इंजॉय किया आम। और फिर वही सो गए रात में। जब सुबह उठी तो वही रोज़मर्रा की ज़िंदगी। और आज मुझे जाना था बाहर, तो मैंने मॉर्निंग से ही फटाफट सब शुरू कर दी, क्योंकि अगर अली आ गया तो उसको खाना भी चाहिए रहता है। इसी के साथ साथ पूरा दिन ख़त्म हुआ। हाँ, जैसे कि मैंने कपड़े नहीं पहने, डिज़ाइन नहीं करी, तो अगर आपको देखना है तो आप मेरे दूसरे व्लॉग में देख सकते हो।